हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं चैनल आज की इस वीडियो में मैं आपको उक्ते सुरज का देश यानि की जपैन के बारे में कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्स बताऊंगी तो वीडियो को अन तक जुरूर देखें वीडियो पसंद आए तो वीडियो को सेर और चैनल को सब्सक्राइब करें जपैन में माफ्य मांगने यानि की सौरी बोलने के 20 से भी ज्यादा तरीके हैं फैक्ट नमबर टू जपैन में चलते हैं इसके लिए लड़किया डेंटिस्ट के पास जाती हैं और अपने दाथ टेरे मेरे करवा लेती हैं ताकि वह सुंदर दिख सके जपैन में काली बिल्यों को सवभागे का प्रतीक माना जाता है जबकि इंडिया में इसे मन्हूस माना जाता है फैक्ट नमबर शीक्स जप आपकेट चाफे में नियुक्त काफिने अर घुमने के मज़व एक क्राइंग सुमों कॉम्पटिशन आयू जित की जाते हैं जिसमें पहलो आनों के वीच यह प्रतिस परदा होती है कि कौन ज्यादा देर तक बच्चों की तरह हो सकता है 20 में सबसे ज्यादा स्थिक्षित लोग जपैन में हैं यहां की साथ 66 दर्थ 100 प्रतिसत है जपैन को जॉला मुख्यों का घर कहा जाए तो भी यह गलत नहीं हुगा यहां 100 से भी अधिक जॉला मुख्य है जपैन का तैसी रुजिमादिप कैट आइसलेंड कहलाता है क्योंकि यहां लोगों की संख्या मातर 100 है जबकि बिल्लियों की संख्या 4 सा है बिल्लियों की वज़ा से यहां कुटों को लाने की मना ही है जपैन में यदि कोई ट्रेन के सामने कूद कर अपनी जान देता है तो उसके रिष्टिदारों को यात्रा में बाधा डालने का जुर्माना देना पड़ता है जपैन में टीचर और एस्टुडेंट एक साथ मिलकर क्लास की सफाई किया करते हैं तो दोस्तों ये थी जपैन के बारे में कुछ रोचक तत्य आप अगली वीडियो में कौन से देश के बारे में जानना चाहते हैं मुझे कमेंट करके बताएं और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें साथ ही वेल आइकन को भी दबा दें थाइंक्यू फूर वाचिंग वीडियो